जैसे योग शरीर, मन, बुद्धी, आत्मा को जोडता है वैसे आज योग विश्व को भी जोड रहा है योग ऐसा है जो जीरो बजेट से खेल एश्वरंस देता है योग एवल व्यायाम भर न होकर अपने आप से तथा विश्व वप्रकूति के साथ दादात्माय को प्राप्त करने का माध्यम है भाले आप धर्ती के किसी भी छोड पर रहते हों भले आप दुनिया के किसी भी हिस्से में रहने वाले हों या आप किसी भी देश के निवासी हों मगर योग एक ऐसा धागा है जिसने आज सारे संसार को एक ही सूत्र में पिरो दिया है ये सूत्र है स्वस्त शरीर का ये सूत्र है स्वस्त मन का और ये सूत्र है बैतर दुनिया का वैसे तो योग का इतिहास हजारों साल पुराना है मगर पिछले कुछ सालों में ये सारी दुनिया के लोगों को बैतर जीवन देने का सबसे बड़ा जरिया बन चुका है जंगलों और पहाणों की कंदराओं से निकल कर योग के अनेक आसन अब आप लोगों की जहतों बालकनी और ड्राइंग रूम्स तक में पहुँच चुके हैं अनेक अबूज बिमारियों से नौटी आज की मानों सब्भेता को योग में ही निरोग शरीर की राह दिखाई देती है 21 जून 2015 के पहले अंतर राश्ट्रिय योग दिवस के बाद से तो योग अनेक देशों के घरोणों लोगों के लाइफ स्टाइल का हिस्सा बन चुका है आज की दुनिया घरोणा नाम की एक रहस्यमई बीमारी की गिरफ्त में है एक अबूज वाइरस अब तक अंगिनत लोगों के शरीर की शराओं तक अपना घर बना चुका है इसके संक्रमण की वज़ा से लाखों लोग बेवक्त ही काल के गाल में समाच चुके हैं चारू तलब फैली इस नाउमीदी के घोर अंधेरे के बीच आज की मानों सबहता अपने अस्तित्म के लिए योग की तरफ टक टकी लगाए देख रही है योगा नुशासनम योगा हा चित्त वृत्ति निरोधा हा तब ही तो स्वस्त तन और स्वस्त मन के लिए दुनिया भर की मेडिकल एजेंसियां लोगों को योग अपनाने की सला दे रही है कोरोना काल के तरह माम के बीच जी मीडिया का ये योग इविमर्ष उन पहलिवों से आपको जोडने का जरिया है जो मुसीबत के इस वक्त में आपको सेहत मन शरीर और स्वस्त मन हासिर करने की राह बताएगा दुनिया भर में डंका बजाने वाले योग गुरू यहां आपको बताएंगे कि कैसे योग के प्राजीम सूत्र को अपना कर हम कुरोना के खिलाफ संक्रमर के संधर्ष में विज़ाई हो सकते हैं यहां हम आपको ऐसे फिटनेस गुरूं से भी मिलाएंगे जो मौडन योग के जरिये आपको फिट रहने के गुर सिखाएंगे तो देखते रहिए जी मीडिया का ये अनोखा और आदभर योग इविमार्ष जी हिंदुस्तान के इस खास पेशकर्ष में हमारे साथ जुड़ चुके हैं हिंदुस्तान के इस योग की ताकत को पूरी दुनिया में डंका बजाने वाले और लोहा मनवाने वाले खुद स्वामी बाबारामदेव बाबारामदेव जी बहुत बहुत प्रणाम और जिस संगश से पूरी दुनिया इस वक्त जूज रही है हमारा देश भी उससे चुता नहीं है मैं कोरोना की बात कर रही हूँ लेकिन 21 जून जब अंतरास्टी योग दीवस मनेगा पूरी दुनिया में उस दिन पर भी भारत की इस ताकत में ये छलक दिखनी चाहिए कि कैसे हम इस कोरोना के संगश को संगश से लड़ते हुए इस से जीतते हुए आगे बढ़ेंगे हमारी योग की ताकत से लोगों में इम्म्यूनिटी बढ़ेगी और लोग इस योग को अपना कर इस हिंदुस्तान की ताकत को पूरी दुनिया में फिर से फैला देंगे प्रतम तो बादिर का भेन आपको और हिंदुस्तान को जिसके संकल्प में जिसके विचार धारा में और जिसके आदर्शों में हिंदुस्तान सबसे उपर है इसके लिए आपकी सोच को सलाम करता हुआ योग की संदर में मैं तीन बाती छोटी-छोटी कहना चाहूंगा जहता कोरोना का प्रशन है कोरोना उनी प्राटेक करता है जिनका रेस्पिरिटी सिस्टम वेक है जिनकी इम्मिनीटी वेक है जिनका ब्लड प्रेशर और हार्ट प्रोब्लम शुगर का प्रोब्लम बहुत इन कंट्रोल में नहीं रहता है जिनको मल्टिपल डिजीज है तो एक साथ योगा भ्यास आपके रास्परिटी सिस्टम को भी स्ट्रेंथन करता है जब हम बस्तरी का कबाल भाती अनुलोम बिलोम ब्रामरी उद्गीत प्रानायाम सुरेडवसकार अलग असन पोश्यर्ट करते हैं तो रैस्परिटी सिस्टम अच्छा होगा इसके साथ साथ इमुनिटी आपकी मजबूत होगी बीपी शुगर कॉलेस्ट्रोल से लेकर के सुगर से लेकर के सारी डिजीज आवकी कंट्रोल म रहेगा तो कोरोना तो हारे गई और हिंदुस्तान जीतेगा इंसान जीतेगा लेकिन इसके आगे की जो बात में कहना चाहता हूं योग एक जीवन पद्धती होने के साथ साथ चिकित सा पद्धती होने के साथ साथ योग पूरी मानव ताके कल्याण का एक मार्ग है इससे पूरी दुनिया की समस्या युद्ध। अलग अलग परकार के मझभी उन्माद आतंकवाद नकसर अब चीन होडे हिं दू स्थानका आप देखी रहें और इसी तरह से पूरी दुनिया में अमेरिका और Qisam साथ में भी जिससरे से पूरी दुनिया में चल रहा है तो अलग-अलग जो युद्ध की स्थिती है उसका भी समाधान योगी है इसरे मैं तो सबसे अवाहन करूंगा योग को अपने जीवन शैली का हिस्सा बनाएं सुबह सुबह एक घंटा योग कर ले बाकि दिन भर में ज अपना लेते हैं तो इस पर जड़ा आप गौर करें देखो माधुरिका जी हम यहां पतंजली और रुची सोया बड़े-बड़े जो है संस्थानों को चलाने से लेकर के पतंजली योगपीठ और पतंजली योगपीठ संस्था के सांथ मैं 600 सी ज्यादा जिलू 5000 पैसिरों ठाइलाग गौमा उर्गनाइजेशन चलाता हूं फिर भी सुबच चार बजे से लेकर के आठ बजे तक का मेरे पास वक्त होता है मैं योग के लिए वक्त निकालता हूं तो यह तो थोड़ा हमें अपना माइट्शेट चेंज करना पड़ेगा आप यह भी योगा भ्यास कर जिसको भस रेका कहते हैं यह एक से दो मिनट जरूर करें कपाल भाती जिससे पेट पेंट्रिया से लेकर के रिप्रोड़क्टि अक्सिक्रोडर राजसरे स्केलिट्री रस्परेटिस पूरा सिस्टम अच्छा हो जाता है एक एक साल जीन्स क्रोमोंस दियाने से लेकर के सुर्वात यहां से करें फिर देरे देरे आप पांच मिनट खुद करने लगेंगे आपको आनद आएगा जी जी यह नलोम बिलोम फिर ब्रामरी यह पांच ब्रीविंग एक्सटिस फिर डाइब है तो 5 आसन मोटा तो 5 आसन कमर दरग है तो पांच पांच आशन का मैंने पूरा प्राकेज बना रखा है और मैं चार-पांच मिनट में पूरा कर देता हूं सबसे पहले मोटा पाइब बता रहा हूं यह किसी को भी मोटा पाइब यह बैठ करके यह जबर्दस्त है ऐसे भी कर सकते हैं और इसको दोना ठोड़ी के नीचे करके ऐसे भी कर सकते हैं तो ऐसे यदि सो बाइर करेंगे तो पेट पीट सब एकदम हलके रहेंगे दोर यह तीन चार-पांच पांच अभ्यास हो जाएंगे यह अर्दालासन फिर पादवृत्तासन एक एक पैर से ऐसे क्लोकवाइज एंटी क्लोकवाइज बड़ासन ने बनाना पूरा ऐसे पूरी गोलाएं में यह और यह फिर आप दोनों पैर उसे एक साथ भी कर सकते हैं जिसका शरीर थोड़ा हलका हो तो और फिर यह वी चक्रिकासन सैक्लिक तो यह पांच अभ्यास मै ने आपको एक ही मिनट के अंदर बता दी है मोटापा के लिए और एक एक मिनट में इनको सो सो बाहर तक गिया जा सकता है और एक दिन भी मैं लोगों का आधा से किलोवेट कम कर देता हूं अब बात आती है डाइबिटीज की यह भी बड़ी समस्या है इसमें मंडू कासन ब इसे एक तरफ से फिर दूसरी तरफ से ऐसे कर लिए एक पर सीधान को करें से पैर कांपने लगेंगे पेट पेंक्रिया जिद्दम अच्छी हो जाएंगे फिर यह दोनों तरफ से यह पेट के लिए बीए के लिए यह इतने चेंटे बता दिये मनें पहले मुटा अपा के लिए अफ़ दैवडी जो पीट के लिए अब कमर के लिए एक तो यह मर्कटासन जबर्दस्ता सीधाइब बिल्कुल सीधे लिटा हो इसलिए लेट करके शुरुवात कर दे रहा है यह म्रकटासन ऐसे भी हो सबको पता है यह वी कमर के लिए बहुत अच्छा है और यह भी कमर के लिए बहुत अच्छा है और बैठ करके यह उष्ठ आसन तो मैंने सूपर फास्ट यह कर दिया है स्वामी ची मैं आपने हम लोग जब इस वाइदस की बात कर रहे थे आपने रिस्पारिटरी सिस्टम पर बात की थी जोर दिया मैं चाहूंगे कि सांस के रोग्यों के लिए भी कुछ कुछ आसन ज़रूर बताएगेगा जी श्वास के लिए दमा के लिए एलर्जी के लिए बहन ब्रीधिंग एक्सेसाइस से बहतर कुछ भी नहीं है आज मेरा रेस्परिटरी सिस्टम इतना स्ट्रॉंग है कि मुझे साल में एक बार भी सर्दी जुकाम का फैलर्जी नहीं होता है मैं एक मिनट में 200 ब्रैथ रेट है मेरा मैं ऐसे क्योंकि मुझे नहीं तो हाइपरेटेंशन है हाट की प्रॉब्लम है ना अस्थमा है ना हर्मिया है ना कमजोरी है मैं तो इसको ऐसे फास्ट भी करता हूं लेकिन जिनको अस्थमा की प्रॉब्लम है यह बस्रिका करें ऐसे तीन से पास मिनट कपाल भाती करें यह पास से दस मिनट और अनुलोम विलोम करें पास से दस मिनट दमा का दम निकल जाएगा एक दम ठीक हो जाएगा बाकी स्वासारी हमने बनाया हुआ है स्वासारी के पहले तो पाउडरी देते थे हम लोग और लिक्विट देते थे अब गोली भी बना दिया हमने स्वासारी की गोली खाले दूद में हल्दी सिलाजी चौनप्रा साधी ले या गिलोई तुलसी हल्दी अद्रक कालमिर्च का काढ़ा पीले उससे कोरोना भी भागेगा और आपका इम्मिनेटी भी आपकी स्ट्रोंग होगी और रेस्पिरिटी सिस्टम भी आपका बहुत ही ज जड़ाई उन्होंने जीती वो जीत गए और फिर वो अपने घर चले गए लेकिन ऐसे लोगों को भी एक डर जरूर है इस वक्त देश में ऐसे कई लोग है जो ठीक हो गए उनको भी डर होगा कि कही मेरी आसपास फिर से उस वाइरस की वज़े से कोई समस्या ना हो जाए य कैसे लोगों को आप क्या टिप्स देना चाहेंगे जो इस वक्त एक तो वो जो खुद आइसोलेशन में हैं होम आइसोलेटेड हैं दूसरे वो जो इस वक्त ठीक होकर आ गये हैं क्या चीज उनको ध्यान में रखनी है और कैसे योगा को दिन्चरिया का हिस्सा बनाना है कि आपने दो बाते पूछे में तीन बता देता हूँ एक तो प्राणायम रोज करे योगा व्यास रोज करें शुर्यभाञण मसकार बहुत जभर्दसत है जे ये कर लेंगे तो पहली बात तो जो संक्रमी नहीं है वो संक्रमИत नहीं होंगे यह चो ये अल's कर और गिलोई का काड़ा पिले ने तो गिलोई की गोली तुरसी की अश्वगंधा की कैप्सूल और श्वासरी की वटी यह आमने सब को बताईए कि इनका सेवन करने से आप संक्रमन होने से भी बचेंगे संक्रमी तो होगे तो 100% आप ठीक हो जाएंगे और जो संक्रमी तो हो करके आ गए हैं वापस गड़ वो भी घरा आकर की जरूर कम से कम गिलोई की तो गोली खाही ले वो इम्मिनिटी को भी बुश्ट करती है और साथ में ही बिल्कुल जहा है जो जवान है बिल्कुल जो जो प्राइबरी प्रिवेंशन है यज सेकेंडरी प्रिवेंशन भी है कंट्रोल व्योंगि डिजँ का दो जो संक्रमी तॉ हो चुके हैं वह भी योग करें प्रिश को हमस्ते को बता दे घर लोट अब आथे औरूमय को एक वडियार क्स बात मताना चाहता हो हमसे क्ली निक कंट्रोल स्टेडी और अब तो क्रिंडिकर कंट्रोल ट्राइल का भी काम हमारा पूरा हो चुक है खली डोकुमेंटेशन चल रहा हो जाएगा हम देश को बता देंगे हrenalे हैं और अब तो प्रणयम करें सात में शासरी सेड़ोगलि ले सकते हैं और खाने के बाद में गिलोई तोलसी अश्वगंधा ले सकते हैं दूद में हल्दी सिलाजी छोनपरा सादी का सेवन कर सकते हैं आप कोरोना क्या करोना का बाप भी आपका कुछ नी विगार सेकेगा ऐसी सब के भीतर निशिंतता होने चाहिए सबको निर्व है रहना चाहिए ये मूल मंत्र है उच्छा से लबालब भरे रहना और अपने आपको मजबूत रखना मादूरिकाजी बिल्कुल स्वामी जी आपने जो बात कहीं मैं इसी से एक सवाल और लूँगी आपने का उच्छा से लबालब रहना और तनामुक्त रहना तनामुक्त देश के वासी रहें देश के लोग रहें ये बहुत जरूरी है इस वक्त क्या हो रहा है कि जो जनरेशन हमारी इस वक्त की जो टीनेज की जनरेशन है वो ज्यादा तर स्ट्रेस लेती है कोई आफिस की भाग दोड़ में है कोई अपने पढ़ाई की भाग दोड़ में है कोई रिलेशन्शिप्स की भाग दोड़ में है वो स्ट्रेस कम रह स्ट्रेस बस्टर के तौर पर कौन से योगा करने चाहिए यह अनुलों बिलों जो अभी कर रहा हूं ना लेफ नॉसे से राइट ब्रेंड राइट नॉसे से लेफ जी मने हमारा इसके साथ साथ शीत्री शीत्कारी भी कढ़े यह ठंडक भी देता है तन को भी मन को भी दिल दिमाग को और मन में शांति आती है शीतली जिवा भार निकालके जी, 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 मूँ से लिया नाक्से छोड़ दिया जी, ऐसे इसको पास साथ बार करें, मूँ से लेके नाक्से छोड़ एक सीथ कारी है दातों के पीछे जीव लगा के मूँ से स्वास ले न जी, जी, नाक्से छोड़ दिया और उंकार के साथ गाहित्री का जब करें। तो बहुत अच्छे बहुत अच्छे के लिए जो आपने बताए, सिर्षासन औरади प्रवांगासन यहे तो इस एक दम स्ट्रेस भी रहेंगे, लिए मत्षा Muss já puis नहीं बाल नहीं जड़ेंगे, और बोड़ी में अलेडिक लेवगा और सदाजा जवान रहेंगे, बुड़े नहीं होंगे, तो ये मैंने जवानों को भी सदा जवान रहने के लिए, ever young रहने के लिए मंत्र दे दिया है, माधरी काची. बिल्कुल बिल्कुल आपने ठीक है स्वामी जी, आपने ever young रहने का जो मंत्रा है, उसमें महिलाओं के लिए कुछ खास बताईए, देखें, महिलाओं जब तक मजबूत है, तब तक समाज मजबूत है, हमारा देश श्रशक्त है, मजबूत है. जिसमें हड्यों की बिमारी महिलाओं में ज्यादा हो जाती है, आप्टर 40, तो ऐसे कई सारी बिमारियां हैं, जो उनको घर कर लेती हैं, और उसमें काम भी उनको करना है, उनको कई ऐसी भी हैं, जो वर्किंग हैं, उनके लिए खास कोई योगा बताईए, जो महिलाओं को स जो आटाव घर में खुदी तैयार करती थी, ये चक्की आसन अब ऐसी कर लिया करें यो तो इसे कर लिया करें, जो तीर मिनट, फिर जो हैं ये हो सके तो एनको कर लिया करें, ये भी बहुत अछ्छा है, किसी को पूरा ज्यादा ही करना हैं, तो पीछे भी पूरे चले यह और अच्छा है तो ऐसे यह दो अभ्यास तो यह फिर जो पहले मैंने बताए वे थे भुजंगा असन और अर्दलासन पादवृत्तासन दृचकरिकासन जो मोटापा कम करने वाले अभ्यास हैं वो लेडीज को जरूर करने चाहिए और लेडीज के लिए एक खास अभ्यास खास कर चहरे पर ग्लोब बना रहे हैं अब्यु शीर की बहुत प्रॉब्लम होती है उसके लिए जी जी उसके लिए एक तो यह जैरे पर लगा भी ले और बहुत ही ज़्यादा चेरे के उपर पिग्मेंटेशन हो गया है रिंकल्स और पुरा का पूरा जाईयां बहुत ज्यादा आगे तो कांती लिए कच्छे दूद में हनी में अलवेरा जैल में मिला करके लगा ले और अ सब्सक्राइब करना चाहिए कपालभाती प्रणायाम से और अनलोम मिलोम प्रणायम से हार्मोनल इंबैलेंस कते ही नहीं होता और किसी को थारेड की भी प्रोब्लम हो जाए तो कपालभाती के साथ साथ उज्जाई और सिंगहासन ये तीन चीजे करोर यहां से पॉइंट दबाले और जो कर सके सर्वांगासन करने जो अभी मनें कर दो दो करके बताया था एकी सिंगहासन है हाहा हाहा है ऐसे और एक गले को टाइट करके अज़े होल्ड करके रखा और दायना को बंद करके बाहें से चड़ दिया तो यह बहुत जरूरी योगा भ्यास है सभी लेडीज के लिए और लेडीज के लिए खास यह भी बोलना चाहूंगा लेडीज अपनी बीमारियों को छुपाती बहुत है तो किसी भी प्रकार से कोई संकोच ना करें यदि आपको किसी भी प्रकार से मंथली की दिक्कत है त साथ दसमोला रिष्ट या दसमोल का क्वाथ ले ले अपने जो है ये दिलिकोरिया है तो शीशम के पत्ते और शतावर चोन खा ले अपनी बीमारी को छिपाएने ज्यादा तर लेडीज को कब्ज रहता है अहुला एलवेरा का सुबट करके जूसी पेले और दिन में 3-4 लिट मस्या नहीं है जिसका इलाज और जिसका समाधान भारतिय चिकित्सा पद्दतियों में आयूरवेद में और योगा के पास ना हूँ यही हमें समझा रहे हैं बाबाराम देव लेकिन हम फिर जुड़े इस चर्चा में इसके पहले चोटा सब रेक लेंगे